नमस्कार, मैं प्रिया, आपका स्वागत है Bihari news में। चले जानते हैं बिहार की अब तक की बड़ी खबरों को। इस बार 10,000 से अधिक बूथों से होगा मतदान का लाइव प्रसारण। आगामी बिहार विधानसभा चुनाव में शिक्षक और स्नातक क्षेत्र के निर्वाचन की निगरानी के लिए लगभग 10,400 बूथ को लाइव प्रसारण किया जाएगा। इसके अलावा मतगणना के दौरान विधानसभा के तीन हजार सात सौ अट्ठासी टेबल का भी लाइव टेलीकास्ट करवाया जाएगा। विधानसभा चुनाव में मतगणना एजेंट लाइव स्ट्रीमिंग में ही गिनती की निगरानी करेंगे। चुनाव आयोग ने इस प्रसारण की जिम्मेदारी NationalInformaticsCenter Service को दे दी है। इसके लिए 9.15 करोड़ का करार कर दिया गया है। विधानसभा चुनाव में राज्य के करीब 1.06 बूथ में से 10% पर मतदान का लाइव प्रसारण किया जाएगा। जिला और राज्य नियंत्रण कक्ष में भी इसका प्रसारण होगा ताकि चुनाव के दिन तमाम गतिविधियों पर नजर रखी जा सके। जिन बूथों का लाइव प्रसारण किया जाएगा उसका चयन जिला स्तर पर हो गया है और वहीं NationalInformaticsCenter Service उपकरणों को लगाने की तैयारी शुरू हो गई है। छात्रों को स्कूल भेजने से अभिभावकों ने किया साफ इनकार। बिहार के अधिकांश स्कूल अट्ठाईस सितंबर से खोलने की तैयारी कर रहे हैं। हालांकि कोविड नाइन्टीन के बढ़ते माहौल को देखते हुए सरकार के आदेश के बावजूद अभिभावक अपने छात्रों को स्कूल भेजने के लिए तैयार नहीं दिखाई दे रहे हैं। सरकार द्वारा कोविड नाइन्टीन बचाव की गाइडलाइन के साथ स्कूल खोलने की अनुमति दे दी गई है। इसको लेकर स्कूल प्रशासन द्वारा अभिभावकों की फीडबैक मंगवाई गई थी। स्कूल के पंचानवे फीसदी छात्रों को स्कूल भेजने से मना कर रहे हैं। ऐसे में इन स्कूल के प्रबंधकों ने अपने स्कूल को बंद रखने का निर्णय लिया है। नोट्रडम एकेडमी की बात करें तो स्कूल द्वारा अभिभावकों के बीच सर्वे करवाया गया था, जिसमें छियानवे फीसदी अभिभावक ने स्कूल को छात्र भेजने से मना कर दिया। इसके बाद नोट्रडम एकेडमी प्रशासन ने सभी स्कूल को फिलहाल अभी बंद रखने का निर्णय लिया है। वहीं सेंट माइकल हाई स्कूल की बात करें तो अट्ठाईस सितंबर से स्कूल नहीं खोले जाएंगे। Bihar Elections को लेकर तय हुई रेट लिस्ट। आगामी बिहार विधानसभा चुनाव में प्रचार के दौरान प्रत्याशी ने किस व्यक्ति को अगर टोपी पहनाई या फिर इसकी अगर कोशिश की या फिर किसी व्यक्ति ने प्रत्याशी को टोपी पहनाने की कोशिश की तो दोनों स्थितियों में प्रत्याशियों के खर्च में डेढ़ सौ रुपए को जोड़ दिया जाएगा। इतना ही नहीं, समोसे के लिए आठ रुपए तो रसगुल्ला खाने के लिए दस रुपए चुनाव खर्च में माना गया है। विधानसभा चुनाव के लिए भोजन से लेकर गाड़ियों तक की दर प्रशासन की तरफ से तैयार कर दी गई है। प्रशासन की एक सौ चौसठ सामग्री का रेट लिस्ट तैयार किया गया है, जिसके तहत पचास या उससे अधिक बैठने की क्षमता वाले बस की दर अट्ठाईस सौ पचास रुपए रखी गई है। चालीस या उनचास सीट वाली बस का दर छब्बीस सौ, मिनी बस दो हजार, maxi city ride winger tempo आदि पंद्रह सौ रुपए, छोटी कार आठ सौ रुपए, छोटी कार वातानुकूलित नौ सौ रुपए, ट्रैक्टर जीप कमांडर अधीन अफसर पर बोलेरो सुमो मार्शल एक हजार, ऑटो रिक्शा पाँच सौ, मोटरसाइकिल ढाई सौ रुपए, ई रिक्शा छह सौ रुपए प्रतिदिन, रिक्शा चार सौ, ठेला छह सौ प्रतिदिन की दर से तय किए गए हैं। राजद नेता Tejashwi yadav ने दस लाख युवा बेरोजगारों को नौकरी देने का किया ऐलान। आगामी बिहार विधानसभा चुनाव की तारीख का ऐलान होते ही सभी दल अपनी अपनी जीत के लिए दावे प्रतिदावे करते जा रहे हैं। वहीं वोटरों को लुभाने के लिए कई घोषणाएं भी की जा रही है। इसी क्रम में चुनाव से पहले ही बिहार के युवाओं और बेरोजगारों को लेकर नेता प्रतिपक्ष Tejashwi yadav ने ऐलान किया है, जिसके तहत उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि हमारी सरकार बनेगी तो हम दस लाख नौकरी मुहैया करवाएंगे। Tejashwi yadav लगातार युवाओं पर ध्यान दे रहे हैं। राजद की तरफ से मुख्यमंत्री पद के उम्मीदवार Tejashwi yadav ने कहा है कि हमने पांच अगस्त को बेरोजगारी को लेकर एक पोर्टल बनाया था। इसमें नौ लाख सैंतालीस हजार तीन सौ चौंतीस बेरोजगारों ने रजिस्टर किया था। उन्होंने कहा कि तेरह लाख ग्यारह हजार छह सौ छब्बीस लोगों ने मिस कॉल किया था। हमारी पार्टी बेरोजगारों को लेकर गंभीर है। बिहार सबसे युवा प्रदेश है। शिक्षक और स्नातक निर्वाचन क्षेत्र के लिए नामांकन की प्रक्रिया शुरू होगी कल से। पटना शिक्षक एवं स्नातक निर्वाचन क्षेत्र के लिए 28 सितंबर से 5 अक्टूबर तक नामांकन पत्र दाखिल किया जाएगा। मतों की गणना आर्यभट्ट ज्ञान विश्वविद्यालय परिसर में बनाए गए हैं। केंद्र में बारह नवंबर को की जाएगी। प्रमंडलीय आयुक्त संजय कुमार अग्रवाल ने शनिवार को चुनाव संबंधित कार्यों की समीक्षा करके इस बात की जानकारी दे दी है। बिहार विधान परिषद की द्विवार्षिक निर्वाचन पटना शिक्षक और स्नातक निर्वाचन क्षेत्र के लिए भारत निर्वाचन आयोग द्वारा दिशा निर्देश निर्गत किया गया है। निर्वाचित पदाधिकारी पटना शिक्षक स्नातक निर्वाचन क्षेत्र से प्रमंडलीय आयुक्त पटना संजय कुमार अग्रवाल ने जारी निर्देश के आलोक में सभी सहायक निर्वाचन पदाधिकारी सह जिलाधिकारी पटना, नालंदा एवं नवादा को भारत निर्वाचन आयोग द्वारा दिए गए दिशा निर्देश के अनुरूप आवश्यक कदम उठाने का निर्देश दिया है। महागठबंधन में आपस में तय हुई सीटें। महागठबंधन दल में जहां सीट बंटवारे को लेकर रस्साकसी का माहौल देखा जा रहा था, वहीं इसके उलट महागठबंधन में आपस में ही सीटों का बंटवारा कर दिया गया है, जिसके बाद पार्टी से नाराज चल रहे उपेंद्र कुशवाहा के फैसले की तरफ सबकी नजर टिक गई है। बिहार विधानसभा चुनाव के लिए महागठबंधन में सीट बंटवारे को लेकर हलचल तेज दिखाई दे रही है। संभावना जताई जा रही है कि तीस सितंबर तक सीट बंटवारे को लेकर खुलासा कर दिया जाएगा। राजद और कांग्रेस पहले से लगभग चुनावी मैदान में उतरने की कोशिश में लगे हुए हैं। कांग्रेस को इस बार लगभग पैंसठ से सत्तर सीट मिलने की उम्मीद है। वहीं वाम दलों के हिस्से में करीब बीस सीटें आ सकती हैं। इसमें सबसे बड़ा भागीदार माले रहेगा। वहीं वीआईपी को मिलने वाली सीट एक अंक में रहने की संभावना है, जिसके बाद अब उपेंद्र कुशवाहा के कदम पर सबकी निगाहें टिक गई है। सूत्रों का कहना है कि यदि उपेंद्र कुशवाहा महागठबंधन का हिस्सा रहते हैं तो उनके हिस्से में आठ से दस सीट के करीब आ सकती है। बिहार में चुनाव के बहाने खादी को मिलेगी संजीवनी। खादी की मांग नेताओं के पोशाक के लिए अक्सर बिहार में देखने को मिलती है। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की जयंती 2 अक्टूबर, 15 अगस्त और 26 जनवरी के अवसर पर भी खादी की मांग थोड़ी बढ़ जाती है। हालांकि चुनाव के मौके पर खादी की मांग बढ़ती देखी जाती है, लेकिन इस बार बिहार विधानसभा चुनाव में विशेष रूप से खादी की अहमियत बढ़ेगी। मिली जानकारी के अनुसार कोविड नाइन्टीन के माहौल में हो रहे चुनाव में मतदान के लिए करीब आठ करोड़ की जरूरत होने वाली है। निर्वाचन आयोग ने खादी मास्क को अनिवार्य कर दिया गया है। इसके जरिए खादी का कारोबार बढ़ने और उसे एक नया जीवन मिलने की उम्मीद जताई जा रही है। पर मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी रंजीता ने स्वास्थ्य सचिव और जिलाधिकारियों को लिखे पत्र में निर्देश दिया है कि खादी मास्क स्वास्थ्य विभाग उपलब्ध कराएगा। पटना से जुड़े जिलों की सीमा पर बनाए गए एक सौ चालीस चेक पोस्ट आचार संहिता लागू होते ही बिहार पुलिस पूरी सतर्कता के साथ काम कर रही है। कारण यह है कि पटना से जुड़े जिले की सीमा पर एक सौ चालीस चेक पोस्ट भी बना दिए गए हैं। चुनाव को लेकर सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए जा रहे हैं। पुलिस पदाधिकारियों के थानेदारों के साथ बैठक का दौर भी अभी जारी है। चुनाव में संदिग्ध अधिक पैसे लेकर आने जाने वाले लोगों की आवाजाही रोकने पर धरपकड़ के लिए पुलिस प्रशासन की तरफ से पटना जिले में कुल चौरासी फ्लाइंग स्क्वाड बना दिए गए हैं। इसके साथ ही हर स्क्वाड में हर मजिस्ट्रेट एक के साथ अफसर और जवान मिलकर चार जवान रहेंगे, जो शहर के साथ ही ग्रामीण इलाकों पर भी नजर रखेंगे। पटना से जुड़े सीमावर्ती जिले की सीमा पर कुल 140 अस्थायी चेक पोस्ट बनाए गए हैं। आपको बता दें, पटना का बॉर्डर कुल नौ जिलों से जुड़ा हुआ है, जिसे बेगूसराय, लखीसराय, नालंदा, जहानाबाद, अरवल, औरंगाबाद, भोजपुर, सारण और वैशाली का नाम शामिल है। बिहार विधानसभा चुनाव में धनबल के प्रवाह को रोकने के लिए सर्विलांस टीम का हुआ गठन। आगामी बिहार विधानसभा चुनाव में धनबल के प्रवाह को रोकने के लिए सर्विलांस टीम का गठन कर दिया गया है। मिली जानकारी के अनुसार राज्य के सभी अड़तीस जिलों में इसके लिए सर्विलांस टीम का गठन किया गया है। यह टीम किसी भी इलाके में किसी भी प्रत्याशी या उनके प्रतिनिधियों की तरफ से मतदाताओं के बीच पैसा बांटने की सूचना पर तत्काल कदम उठा सकती है। बिहार के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के कार्यालय में मिली जानकारी के अनुसार जिला स्तर पर यह टीम काम करेगी और एक दूसरे से सूचनाओं का आदान प्रदान भी करेगी। बिहार के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी श्रीनिवास ने बताया है कि सभी मतदान केंद्र संवेदनशील क्षेत्रों की मैपिंग और अति संवेदनशील मतदान केंद्रों के निर्धारण के लिए कदम उठाए जा रहे हैं। यह प्रक्रिया अंतिम चरण में है। उन्होंने बताया कि इसे जल्द ही पूरा कर लिया जाएगा। पूर्वी बिहार में अगले 24 घंटे में भारी बारिश के जताए गए आसार। पिछले चार दिनों से राज्य में मानसून की सक्रियता होने से अनुमान ये लगाया जा रहा है कि ज्यादा बारिश हो रही है। मौसम वैज्ञानिकों की माने तो रविवार को राज्य के पूर्वी हिस्से में बारिश की स्थिति बनी हुई है। अट्ठाईस सितंबर से ही बारिश में कमी आने के आसार है। वहीं चौबीस घंटे में बिहार के कई जिलों में बारिश दर्ज की गई है। पश्चिम बिहार से पूर्वी बिहार की ओर निम्न दबाव का क्षेत्र शिफ्ट कर दिया गया है। साथ ही चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र समुद्र तल से तीन दशमलव एक किलोमीटर की ऊंचाई पर है। मानसून की अक्षीय रेखा भी पूर्वी बिहार पर बनकर कम दबाव के क्षेत्र से होते हुए पूर्वोत्तर भारत तक बनी हुई है। मौसम वैज्ञानिकों की माने तो भागलपुर और पूर्णिया में आंशिक बारिश के आसार है। वहीं पटना और गया में भी आंशिक बादल छाए रहेंगे। आचार संहिता उल्लंघन में कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष समेत सात पर मामला हुआ दर्ज। बिहार विधानसभा चुनाव में आदर्श आचार संहिता लागू कर दिया गया है। हालांकि कांग्रेस नेताओं ने इसे समझने में भूल कर दी है और यही कारण है कि आदर्श आचार संहिता उल्लंघन का पहला मामला पटना एयरपोर्ट थाने में दर्ज करवाया गया है, जिसमें कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष मदन मोहन झा समेत सात नामजद और दस अज्ञात कार्यकर्ताओं के खिलाफ मामला दर्ज करवा दिया गया है। इन पर बिना अनुमति के एयरपोर्ट के बाहरी परिसर में सौ लोगों की भीड़ इकट्ठा करना और कोविड नाइन्टीन को लेकर जारी दिशा निर्देश का उल्लंघन करने की बात कही गई है। मदन मोहन झा के अलावा कांग्रेस स्क्रीनिंग कमेटी के अध्यक्ष अविनाश पांडे, बिहार प्रभारी अजय कपूर, सचिव देवेंद्र यादव, मोहम्मद निजामुद्दीन, अखिलेश सिंह और दीपक नेगी को नामजद किया गया है। विशेष कार्यपालक दंडाधिकारी पटना मोहम्मद सफी उल्लाह खान द्वारा एयरपोर्ट थाने में प्राथमिकी भी दर्ज करवा दी गई है। रविशंकर प्रसाद ने Tejashwi yadav से दो पूर्व मुख्यमंत्रियों को पोस्टर से हटाने पर मांगा जवाब। केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद ने Tejashwi yadav को निशाने पर लिया है, जिसके तहत उन्होंने दो पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी और लालू प्रसाद यादव को राजद के पोस्टर से हटाने की वजह जानने की कोशिश की है। राजद का नाम लिए बगैर उन्होंने कहा है कि मुख्य विपक्षी दल अपनी विरासत पर शर्मिंदा क्यों है, आखिरकार दो पूर्व मुख्यमंत्री की तस्वीर पार्टी के पोस्टर से क्यों हटाई गई है, विरासत को छिपाने की जरूरत क्यों पड़ गई है। इससे साफ है कि विपक्ष के पास दिखाने के लिए कुछ भी नहीं है। विधानसभा चुनाव में भाजपा यह सब जरूर पूछेगी। इतना ही नहीं, उन्होंने Nitish Kumar के नेतृत्व में एनडीए चुनावी मैदान में उतरने का एक बार फिर से आश्वासन दिया है। इसके साथ ही उन्होंने यह भी कहा है कि जीत एनडीए की ही होगी। सुशांत सिंह राजपूत के नाम के सामने आने के बाद Swara Bhaskar ने दी अपनी प्रतिक्रिया। सुशांत सिंह राजपूत ने 14 जून को इस दुनिया को अलविदा कह दिया था। हालांकि उनके जाने के बाद एनसीबी के हस्तक्षेप से कई अभिनेत्रियों की मुश्किलें बढ़ गई है। एक व्हाट्सएप चैट के बाहर आने के बाद अब एनसीबी ने दीपिका पादुकोण, सारा अली खान और श्रद्धा कपूर जैसी अभिनेत्रियों को पूछताछ के लिए बुलाया था। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इस पूछताछ के दौरान सुशांत सिंह राजपूत का नाम भी सामने आया है। सुशांत का नाम आने के बाद आए Swara Bhaskar ने अपनी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने एक न्यूज आर्टिकल को शेयर करते हुए लिखा कि खुश justice for Sushant Singh Rajput brigade, बस या अभी और भी भद्द पिटवानी बाकी है बेचारे सुशांत की। आपको बता दें, Swara Bhaskar द्वारा शेयर किया गया न्यूज आर्टिकल में श्रद्धा कपूर और सारा अली खान दोनों ने बताया है कि सुशांत शूटिंग के दौरान वैनिटी वैन में ड्रग्स लिया करते थे। इंडियन प्रीमियर लीग के तेरहवें संस्करण में आज आमने सामने होंगे kings XI Punjab और Rajasthan Royals. आईपीएल सीजन के तेरहवें संस्करण में आज kings XI Punjab और Rajasthan Royals के बीच में मैच खेला जाएगा। आपको बता दें, कोविड नाइन्टीन के माहौल के बीच आईपीएल के सीजन तेरह का आयोजन यूएई में हो रहा है। टूर्नामेंट में पंजाब का यह तीसरा मैच होने वाला है। पंजाब के आईपीएल में शुरुआत अच्छी नहीं रही, इससे पहले मैच में हार मिली थी, लेकिन दूसरे मैच में टीम ने दमदार वापसी करते हुए जीत हासिल की। दिल्ली और पंजाब का मैच सुपर ओवर में गया था और दिल्ली जीतने में सफल रही थी। दूसरे मैच में पंजाब ने रॉयल चैलेंजर बेंगलुरु को शिकस्त दी। वहीं राजस्थान ने एक मैच खेला है और उसमें उसे जीत मिली है। उसने चेन्नई सुपर किंग्स को हराया है। हालांकि आज दोनों टीम जीत के इरादे से मैदान में उतरेगी। देश में कोविड नाइन्टीन प्रभावितों की संख्या पहुंची साठ लाख के करीब। देश में कोविड नाइन्टीन प्रभावितों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार बीते चौबीस घंटे में अट्ठासी हजार छह सौ नए मामलों की पुष्टि की गई है, जिसके बाद संक्रमितों की संख्या बढ़कर उनसठ लाख बानवे हजार पांच सौ बत्तीस पर पहुंच गई है। वहीं बीते चौबीस घंटे में ग्यारह सौ चौबीस लोगों की जान जा चुकी है, जिसके बाद जान गंवाने वालों की संख्या बढ़कर चौरानवे हजार पांच सौ तीन पर पहुंच गई है। हालांकि राहत की बात यह है कि संक्रमितों से ज्यादा ठीक होने वालों की संख्या भारत में देखी जा रही है। स्वास्थ्य मंत्रालय की माने तो चौबीस घंटे में बानवे हजार तैंतालीस मरीज ठीक हो चुके हैं, जिसके बाद कुल मिलाकर उनचास लाख इकतालीस हजार छह सौ सत्ताईस मरीज ठीक हो चुके हैं। वहीं नौ लाख छप्पन हजार चार सौ दो मामले फिलहाल सक्रिय हैं। रिकवरी रेट की बात करें तो यह मामूली बढ़ोतरी के साथ बयासी दशमलव चार छह प्रतिशत पर पहुंच गई है। पॉजिटिविटी रेट आठ दशमलव नौ छह प्रतिशत पर है। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार महागठबंधन सीट बंटवारे के मुद्दे को सुलझाने में सफल हो पाएगी या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। बिहार की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।